जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन मार्केट में अवेलेबल best dishwashers की। पर दोस्तों, कोई भी Dishwasher खरीदने से पहले आपको ये कुछ सात इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पता होने बहुत जरूरी है, वरना आप कोई भी बेकार मशीन बाय कर सकते हैं। और क्या आप जानते हैं कि एक Dishwasher कितना पानी और इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है, उसके अंदर आप कौन से बर्तन धो सकते हैं और कौन से नहीं, और उसमें आपको कौन सा डिटर्जेंट यूज करना चाहिए। Don't worry दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा इन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में और हर चीज dishwashers के बारे में जो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। साथ ही एंड में जानेंगे कुछ ऐसे टिप्स जो बढ़ाएंगे लाइफ आपके Dishwasher की और उसे आप बिना किसी परेशानी की यूज कर पाएंगे। और हाँ, ये वीडियो बस उन्हीं लोगों के लिए है जो सच में अपने पैसे सही जगह स्पेंड करके एक अच्छा Dishwasher खरीदना चाहते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। सबसे पहले बात करते हैं बाइंग गाइड यानी उन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। हमारा फर्स्ट पॉइंट आता है कैपेसिटी ऑफ Dishwasher, यानी कि आपका Dishwasher एक साथ कितने बर्तनों को वॉश कर सकता है। जनरली दोस्तों Dishwasher 8, 12 या फिर 14 प्लेस सेटिंग्स के साथ आते हैं। अगर आपके फैमिली में 3 से 4 लोग हैं तो आपको 8 प्लेस सेटिंग्स वाला Dishwasher लेना चाहिए, और अगर आपकी फैमिली 5 टू 6 मेंबर्स की है तो आपको 12 प्लेस सेटिंग्स वाला Dishwasher परचेस करना चाहिए। सिमिलरली अगर आपकी फैमिली 7 से ज़्यादा लोगों की है तो आपके लिए 14 प्लेस सेटिंग्स मॉडल बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। और इस वीडियो में मैं आपको तीनों प्लेस सेटिंग्स वाले dishwashers बताने वाला हूँ। हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है Dishwasher की बिल्ड क्वालिटी। दोस्तों हमेशा एक स्टेनलेस स्टील बॉडी वाला ही Dishwasher खरीदे, ना कि सिर्फ उसकी आउटर बॉडी बल्कि उसकी इनर बॉडी भी स्टेनलेस स्टील की होनी चाहिए, क्योंकि वो हाईली ड्यूरेबल होता है। एंड लिस्ट में मैंने सभी अच्छी क्वालिटी के ही मॉडल इंक्लूड किए हैं। इसके बाद आपको देखना चाहिए उस Dishwasher का वाटर एंड इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन। दोस्तों चाहे कोई भी Dishwasher हो, वो पर वॉश साइकिल अराउंड 10 से 11 लीटर पानी का तो यूज करता ही है, और उसी पानी को Dishwasher के अंदर लगे हुए फिल्टर्स रिसाइकल करके यूज करते हैं, इसीलिए उसमें अच्छे फिल्टर्स लगे होने चाहिए। और दोस्तों किसी भी ब्रांड का कोई भी Dishwasher 0.8 किलोवाट से लेकर 1.2 किलोवाट तक की इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है पर वॉश साइकिल। इसी बीच सभी का एनर्जी कंजम्पशन रहता है। अब बात करते हैं कि आप Dishwasher में कौन से यूटेंसिल्स वॉश कर सकते हैं। दोस्तों steel, dishwasher safe plastic, glass and ceramic के बर्तन आप उसमें इजीली धो सकते हैं, और wood, iron, aluminium, non stick and कोई ऐसा बर्तन जिस पर स्टिकर या फिर कोई प्रिंट हो Dishwasher में नहीं धोना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है आफ्टर सेल सर्विस। किसी भी Dishwasher को खरीदने से पहले उस पर आपको अच्छी खासी वारंटी मिल रही हो, और पहले अपने एरिया में उस ब्रांड की आफ्टर सेल सर्विस जरूर चेक कर ले। नॉइस लेवल्स की बात करें तो दोस्तों मैक्सिमम 50 डेसिबल्स तक होनी चाहिए। अगर उससे ज़्यादा है तो वो थोड़ी नॉइस क्रिएट करेगा और आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और लिस्ट के सभी dishwashers का नॉइस लेवल 50 डेसिबल से तो कम ही है। Last but not the least दोस्तों Dishwasher में यूज होने वाला detergent, salt and rinse aid साथ में ही ऑर्डर कर दीजिए, क्योंकि आपके Dishwasher के साथ में ये चीज़ें नहीं आती। और काफ़ी सारे लोगों की ये कंप्लेंट है कि इंस्टॉलेशन टीम ने ये तीनों चीज़ें उन्हें ज़्यादा प्राइस पर बेची है। इस बात का खास ध्यान रखिएगा। वैसे don't worry दोस्तों, मैंने इन सभी पॉइंट्स के बेसिस पर ही मेरी ये लिस्ट तैयार की है, और मैं आपको उन मॉडल्स के प्रोज एंड कॉन्स भी बताऊंगा जिससे आप अपना एक बेटर डिसीजन ले सके एंड एक अच्छा Dishwasher ले पाए।
दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं एट प्लेस सेटिंग्स dishwasher की, और उसमें सेकंड नंबर पर मैंने लिया है फेबर का ये 8 Place Dishwasher. इसके कैपेसिटी से ही पता चलता है कि ये एक टेबल टॉप dishwasher है। इसमें आपको टोटल सिक्स वॉश प्रोग्राम्स देखने को मिलते हैं। साथ ही इसमें थर्टी मिनट्स आपको मिनिमम प्रोग्राम टाइम मिलता है और मैक्सिमम थ्री आवर्स का है। फेबर के इस मॉडल में आपको 1500 वैट्स की मोटर पावर मिलती है और ये 10 लीटर्स तक वाटर कंज्यूम करेगा पर wash cycle, which is good. इसके अंदर आपको टू स्प्रे आर्म्स मिलते हैं और ये करता है hygienic cleaning at 69 degree Celsius temperature. इसमें इको मोड मिलता है जिसमें ये काफी कम वाटर एंड इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। डीले स्टार्ट फीचर है, यानी आप इसमें अपने अकॉर्डिंग ऑपरेशन लेट भी स्टार्ट कर सकते हैं। 49 डेसिबल्स के नॉइस लेवल्स ये dishwasher जनरेट करता है, वो भी फुल पावर पर चलाने पर, जो काफी बढ़िया बात है। और इसे स्पेशली इंडियन किचन यूटेंसिल्स के लिए बनाया गया है। फेबर आपको देता है दो साल की वारंटी प्रोडक्ट पर और पाँच साल की इनर कैविटी रस्ट पर। एंड अभी ये आपको तेईस हजार पाँच सौ रुपए का मिल जाएगा। अच्छा dishwasher है दोस्तों, वारंटी भी अच्छी मिल रही है। पर इसे खरीदने से पहले अपने एरिया में फेबर का सर्विस सेंटर जरूर चेक कर ले, उसके बाद ही इसे खरीदे। और हाँ दोस्तों, इसकी और लिस्ट के सभी डिशवॉशर्स की बेस्ट डिस्काउंट बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है। और ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मैंने मेरे रिसर्च से आपके हेल्प के लिए बनाई है। अगर आप मेरी दी हुई लिंक से खरीदते हैं तो आपके प्राइस को जरा सा भी चेंज न करते हुए इस चैनल की काफी हेल्प होगी, प्लीज वही से खरीदे। इसी कैपेसिटी में मेरा फर्स्ट ऑप्शन आता है Voltas Beko 8 Place Dishwasher, और ये इस रेंज में बिल्कुल बेस्ट मॉडल है दोस्तों। काफी अच्छे रिव्यूज एंड रेटिंग्स है इसकी, सिक्स वॉश प्रोग्राम्स है इसमें। इसमें आपको एलईडी डिस्प्ले दिया गया है, साथ ही eco mode and 30 minutes mode जैसे फीचर्स भी आपको इसमें मिलते हैं। वोल्टास का ये मॉडल पर वॉश साइकिल 8 लीटर पानी का यूज करता है। और साथ ही इसके वॉश प्रोग्राम्स टाइम की बात करें तो मिनिमम 35 मिनट्स का वॉश प्रोग्राम है और मैक्सिमम 3 आवर्स का आपको मिलेगा। इसके अंदर आपको डिजिटल मोटर मिलती है जो कि आपको देखने को मिलती है 1300 वैट्स की मोटर पावर के साथ। इसमें एक इनबिल्ट हीटर लगा हुआ है जो कि इंटेंसिव 70 डिग्री सेल्सियस के पानी से आपके बर्तनों को साफ करेगा। इस मॉडल में आपको टू स्प्रे आर्म्स मिलते हैं जो कि सभी में होते ही है, बट ये टू स्प्रे लेवल्स के साथ आते हैं। साथ ही साथ इसमें 49 डेसिबल्स के आपको नॉइस लेवल्स मिलते हैं। Voltas Beko आपको देता है टू इयर्स की वारंटी प्रोडक्ट पर और फाइव इयर्स की मोटर पर। अभी ये आपको 19,000 के अराउंड अमेज़न पर मिल जाएगा। एट प्लेस सेटिंग्स के अंदर ये काफी बढ़िया ऑप्शन है दोस्तों। इसे खरीदने वाले लोगों के फीडबैक भी काफी अच्छे हैं, लेकिन इसका एक कॉन ये है कि आप इसके अंदर ज्यादा बड़े बर्तन नहीं धो पाएंगे। लेकिन अगर आपकी फैमिली तीन से चार लोगों की है तो इसे आप बिल्कुल आंखें बंद करके कंसिडर कर सकते हैं। और dishwasher में यूज होने वाले रिंसेड, सॉल्ट एंड डिटर्जेंट की भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है। अब बात करते हैं 12 प्लेस सेटिंग्स के बारे में, एंड इसमें मैंने लिया है IFB का 12 Place Dishwasher. दोस्तों ये एक फ्री स्टैंडिंग मॉडल है। इसमें फ्लेक्सिबल हाफ लोड फंक्शन मिलेगा आपको, जैसा कि इसके नाम में ही है। आप इसे हाफ लोड करके बर्तन धो सकते हैं और ये उतनी ही एनर्जी, वाटर और डिटर्जेंट यूज करेगा जितनी जरूरत होगी, जो वाकई में एक बढ़िया फीचर है दोस्तों। इसके अंदर आपको टू रोटेटिंग आर्म्स मिलते हैं, क्विक वॉश प्रोग्राम है, साथ ही इको वॉश मोड है। और ये मॉडल दोस्तों 70 डिग्री सेल्सियस वाटर में आपके बर्तनों को साफ करेगा। IFB के इस dishwasher में आपको steam drying and time delay जैसे फीचर्स भी देखने को मिलने वाले हैं। पर वॉश साइकिल ये मॉडल 9 लीटर्स तक पानी कंज्यूम करता है। साथ ही साथ इसके नॉइस लेवल्स आपको 49 डेसिबल्स के मिलते हैं। IFB आपको देता है two years warranty on product and eight years on spare parts support, जो कि अच्छी बात है। अभी ये 41,000 का आपको मिल जाएगा। डिस्काउंट वगैरह लगाकर आप और सस्ते में ले सकते हैं। प्रोस की बात करें तो फीचर्स काफी अच्छे हैं दोस्तों। एडजस्टेबल रैक्स है इसमें, 360 डिग्री जेट स्प्रे भी है, काफी अच्छे से ये क्लीनिंग कर देगा। बट IFB की आफ्टर सेल सर्विस कुछ सिटीज में अवेलेबल नहीं है। पहले अपने सिटी में जरूर चेक कर ले, वरना आपको प्रॉब्लम हो सकती है। इसकी भी डिस्काउंट लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। 12 प्लेस के बाद अब बात करते हैं दोस्तों 13 प्लेस सेटिंग्स की, और यहाँ पर मेरी लिस्ट में आता है Bosch का ये 13 Place Dishwasher. इसमें आपको 6 वॉश प्रोग्राम्स मिलते हैं, साथ ही इसमें भी हाफ लोड ऑप्शन आपको मिल रहा है। अगर आपके फैमिली में 5 से 6 लोग रहते हैं तो ये बिल्कुल परफेक्ट ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ये फुल्ली स्टेनलेस स्टील मटेरियल से बना मिलता है, जिससे ये काफी ड्यूरेबल बन जाता है। 10 लीटर्स वाटर ये dishwasher कंज्यूम करता है पर वॉश साइकिल। साथ ही इसमें इंटेंसिव कढ़ाई प्रोग्राम दिया गया है, जिसमें आप काफी दाग वाली एंड ऑयली कढ़ाई इजीली वॉश कर सकते हैं। एंड इसमें डोसेज असिस्टेंट भी है। Bosch के इस मॉडल में आपको एक्सप्रेस क्लीनिंग का मोड मिलता है, ग्लास प्रोटेक्शन टेक्नोलॉजी है एंड एडिशनल कटलरी बॉक्स इसके साथ आपको मिलेगा। और दोस्तों कंपनी ऐसा क्लेम करती है कि इसके अंदर आपको इको साइलेंस ड्रिवन मोटर मिलती है, जो लेस एनर्जी कंज्यूम करती है। एंड दोस्तों ये dishwasher स्पेशली इंडियन किचन को ही ध्यान में रखकर बनाया गया है। आप इसमें हर तरह के इंडियन यूटेंसिल्स इजीली वॉश कर सकते हैं, which is a very good thing. Bosch इस पे आपको देता है 2 years comprehensive warranty and 10 years की इनर टब पर। अभी ये 43,000 का आपको मिल जाएगा। कार्ड ऑफर्स वगैरह भी लगा सकते हो। काफी बढ़िया मॉडल है दोस्तों, ये अपना काम वंडरफुली करता है। फीचर्स काफी अच्छे मिलते हैं और लोगों ने इसे खरीदने के बाद रिव्यूज एंड रेटिंग्स भी काफी अच्छी दी है। लेकिन दोस्तों इसके नॉइस लेवल्स थोड़े ज्यादा है, that is 52 decibels, but वो भी इंटेंसिव क्लीनिंग मोड में यूज करने पर। अदरवाइज बिल्कुल best dishwasher है दोस्तों इस कैपेसिटी में, आप इसे जरूर कंसिडर करिए। इसकी भी लिंक आपको दी है नीचे डिस्क्रिप्शन में। सो फाइनली 14 प्लेस सेटिंग्स में मेरे हिसाब से जो इंडियन मार्केट में अवेलेबल best dishwasher है वो आता है LG का 14 Place Dishwasher. दोस्तों इसमें आपको 9 वॉश प्रोग्राम्स देखने को मिलते हैं, जिसमें एक ट्रू स्टीम बहुत ही कमाल का वॉश प्रोग्राम है। दोस्तों ये एक फ्री स्टैंडिंग मॉडल है एंड इसमें 1600 वैट्स की आपको पावरफुल मोटर मिलती है। वॉश प्रोग्राम्स की बात करें तो इसमें मिनिमम 30 मिनट्स का वॉश प्रोग्राम है और ये maximum 3 hours and 30 minutes के प्रोग्राम पे चलता है। इसमें आपको क्वाड वॉश फीचर देखने को मिलेगा, यानी 4 स्प्रे इसके बॉटम में लगी है एंड 2 स्प्रे आर्म इसके सेंटर में लगी है, जो कि आपके यूटेंसिल्स को अच्छे से वॉश करेंगे। इसमें हाइट एडजस्टेबल रैक है एंड ये dishwasher कंज्यूम करता है 9 लीटर पानी पर वॉश साइकिल। और इसे आप स्मार्ट थिंक्यू ऐप से भी कनेक्ट करके अपने फ़ोन में ही सारे प्रोग्राम्स देख सकते हैं और क्लीनिंग कंप्लीट कब होगी ये भी चेक कर सकते हैं। And it's a inverter compatible dishwasher. LG आपको इसमें देता है डायरेक्ट ड्राइव मोटर जो काफी साइलेंटली आपके बर्तनों को साफ करती है और इसके नॉइस लेवल्स 45 डेसिबल्स दिए गए हैं जो इस लिस्ट में सबसे कम है। और हाँ दोस्तों, इसके अंदर आपको child lock and half load का भी फीचर मिलता है। Again it's a plus point. LG आपको दो साल की वारंटी देता है प्रोडक्ट पर और दस साल की मोटर पर। प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो नो डाउट ये काफी अच्छा मॉडल है। इसकी build quality and wash quality दोनों आपको शानदार देखने को मिलेगी with all the excellent features. पर इसका सबसे बड़ा कॉन ये है कि इसके अंदर आपको मेमोरी रिस्टोर फंक्शन नहीं मिलता एंड इसकी प्राइस वो भी काफी ज्यादा है, 55,000 का अभी ये आपको मिल रहा है। तो अगर आपका बजट इतना है और आपके यहाँ बार बार इलेक्ट्रिसिटी जाने की प्रॉब्लम नहीं है तो ही आप इसे कंसिडर करें, क्योंकि ये भी इंडियन यूटेंसिल्स के लिए परफेक्ट Dishwasher है। या फिर आप बॉश के 14 Place Dishwasher की तरफ भी जा सकते हैं, क्योंकि उसमें आपको मेमोरी फंक्शन भी मिलता है और उसकी प्राइसिंग भी LG के आसपास ही है। बस उसमें सिक्स वॉश प्रोग्राम्स है और LG में नाइन। उसके भी डिस्काउंट लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बोला था, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स जिनसे आप अपने Dishwasher की लाइफ बढ़ाकर उसे बिना किसी परेशानी के यूज कर सकते हैं। दोस्तों, एक अच्छे ब्रांड का ही Dishwasher खरीदे, क्योंकि एक लोकल ब्रांड का Dishwasher आपको प्राइस में तो सस्ता मिल जाएगा, लेकिन उसके खराब होने पर आपको उसके पार्ट्स शायद ही कहीं मिले। कोई भी बर्तन Dishwasher में रखने से पहले उसमें से सिर्फ लार्ज फूड पार्टिकल्स हटा दीजिए, वरना वो आपके Dishwasher के फिल्टर्स को जाम कर सकते हैं। अगर आपका कोई बर्तन या कढ़ाई जल जाती है तो Dishwasher उसे पूरी तरह से क्लीन नहीं कर सकता। Dishwasher में हमेशा उसी के लिक्विड एंड डिटर्जेंट का यूज करें, कोई और नॉर्मल वाला नहीं। Dishwasher में यूटेंसिल्स रखते वक्त उन्हें डाउनवर्ड रखिए, यानी उल्टे रखिए, और वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप नहीं होने चाहिए, वरना वो सही से वॉश नहीं होंगे। दोस्तों, Dishwasher के अंदर रोटेटिंग आर्म्स होते हैं जो पानी को यूटेंसिल्स के ऊपर स्प्रिंकल करते हैं। कभी कभार गलती से अगर आपने कोई बर्तन ऐसा रख दिया जो उस आर्म को ब्लॉक कर रहा हो, ऐसे में आपके बर्तन अच्छे से क्लीन नहीं होंगे। इसीलिए वो आर्म फ्रीली रोटेट हो रहा है या नहीं, ये हमेशा चेक करिए। एक Dishwasher पानी को 70 डिग्री सेल्सियस तक ले जाकर जर्म्स एंड बैक्टीरिया को यूटेंसिल से पूरी तरह से रिमूव करता है, क्योंकि गर्म पानी में बर्तन ज्यादा अच्छे से क्लीन होते हैं। इसीलिए Dishwasher का इनर मटेरियल काफी अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। Dishwasher में धोने के बाद अगर आपके यूटेंसिल्स पर पानी के दाग नजर आ रहे हैं, इसका मतलब यह है कि आपके घर पे हार्ड वाटर आता है। इसके लिए आपको वाटर की हार्डनेस चेक करनी होगी और Dishwasher की वाटर सॉफ्टनर सेटिंग्स को हार्डनेस के अकॉर्डिंग सेट करना होगा और प्रॉपर अमाउंट में सॉल्ट एंड रिनसेट डालना होगा। डोंट वरी दोस्तों, ये सब कुछ आपको यूजर मैनुअल में दिया जाएगा, उसे जरूर ध्यान से पढ़े। हर महीने में एक बार तो आपको Dishwasher की क्लीनिंग करनी चाहिए, जिससे वो अच्छी तरह से वर्क करता रहेगा और आपको काफी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। और हाँ दोस्तों, सभी डिशवॉशर्स के डिस्काउंट लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उन्हें जरूर से चेक करना। I hope कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।